हेलो दोस्तों, होप आप सब अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे होंगे। दोस्तों आज मैं आपके साथ जो stock है वो एनालिसिस करने वाला हूं वो बहुत ही अच्छे stock है और पोजीशन ट्रेडिंग मतलब आप उसके अंदर एक महीने से लेकर डेढ़ महीने तक आप उस stocks को बाय करके होल्ड कर सकते हो और बहुत ही अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, हम जो पहले वाला stocks आपको बताने जा रहे हैं वो है ई आई ई एक्स। ठीक है, आई ई एक्स stock से हमारा वीकली टाइम फ्रेम के अंदर हमने यहाँ पे चार्ट को एनालिसिस है वो कर रहे हैं। ठीक है, हम यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम के अंदर अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर पैटर्न है वो मार्केट ने बनाया हुआ है यहाँ पे। ठीक है, और इसका ब्रेकआउट भी हो चुका है और देन यहाँ पे एक बुलिश कैंडल हमें देखने को मिल रही है, एक हैमर हमें देखने को मिल रहा है लॉन्ग विक वाला। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 151 या 152 के ऊपर हम इसको बाय करेंगे और हमारा स्टॉप लॉस कितना होगा 140। ठीक है, मतलब दस रुपए का स्टॉप लॉस होगा और हमारा टारगेट कितना होगा, पहला हमारा टारगेट होगा दो सौ रुपए का। ठीक है, हमारा सबसे पहला टारगेट कितना होगा दो सौ रुपए का। ठीक है, मतलब दस रुपए के स्टॉप लॉस के ऊपर हमें चालीस से पचास रुपए हमें मिल रहे हैं। ठीक है, अगर इसका सेकंड टारगेट की बात करूं तो सेकंड टारगेट है इसका 250। ठीक है, मतलब दस रुपए के स्टॉप लॉस के ऊपर हमें सौ रुपए अर्न करने को मिल रहा है। ठीक है, तो आप इस stocks के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं। देन आप इस stocks को होल्ड कर सकते हो, मतलब जब तक कि हमारा टारगेट है वो नहीं आ जाता। ठीक है, अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम के अंदर देखें इस stocks को, तो यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हो कि यहाँ पे हर एक चीज है वो पता चल रही है कि चार्ट के ऊपर जैसे इस stocks ने क्या है इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर पैटर्न है वो बना दिया है। देन बहुत तगड़ा मूवमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आप भी इस stocks के अंदर कुछ इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हो, जिसके अंदर आपको दस रुपए का स्टॉप लॉस और सौ रुपए का टारगेट है वो मिल रहा है। ठीक है, तो आप इस stocks के अंदर इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने वीकली, अभी मैंने डेली टाइम फ्रेम के अंदर मैंने कर दी है तो इसको मैं हटा देता हूँ। ठीक है, वीकली और डेली टाइम फ्रेम के अंदर दोनों ट्रेंड के अंदर हमें ये स्टॉक से वो बुलिश है वो दिख रहा है। ठीक है, तो आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं। आपका टारगेट पहला वाला कितने का रहेगा, दो सौ रुपए का, और दूसरा टारगेट आपका ढाई सौ रुपए का। ठीक है, तो आप stocks को बाय कर सकते हो। ठीक है, हम चलते हैं नेक्स्ट stocks के अंदर। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा वो है कोफरेज। ठीक है, लिमिटेड। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी वीकली टाइम फ्रेम के अंदर हमने इस stocks को आ, देख रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट ने क्या किया है, डबल बॉटम हमें बना के दिया है और उसका भी ब्रेकआउट है वो हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे ये डेली टाइम फ्रेम के अंदर है, मैं इसको वीकली टाइम फ्रेम के अंदर जब करते हैं हम तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमें डब्ल्यू बनाते हुए मार्केट के अंदर दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हो इसका ब्रेकआउट हो चुका है। मार्केट जैसे रिटेस्ट करेगा आप एंटर कर सकते हो। देन हमारा जो सबसे पहला टारगेट रहेगा वो यहां तक रहेगा।
ठीक है, फाइव जीरो मतलब सिक्स थाउजेंड के समथिंग इसका टारगेट है वो रहेगा। ठीक है, और डब्ल्यू बनाया है मार्केट ने तो बहुत ही अच्छा कंसोलिडेट करने के बाद मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है, तो और ये सीधा का सीधा एक ही साथ में अपसाइड की मूवमेंट है वो दिखा सकता है। तो आप इस stocks के अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रख सकते हैं और इसको ऐड कर सकते हैं ताकि आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट है वो हो सके। ठीक है, तो हम चलते हैं नेक्स्ट stocks की ओर। दूसरा जो stocks है हमारा तीसरा वो है जेके टायर। ठीक है, जेके टायर stocks के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे यहाँ पे हमने वीकली टाइम फ्रेम खोल रखा है, तो वीकली टाइम फ्रेम के अंदर आप देख सकते हो inverted head and shoulder pattern यहाँ पे हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हम इसको कर लेते हैं मंथली टाइम फ्रेम के अंदर। ठीक है, तो मंथली टाइम फ्रेम के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट ने क्या किया है, एक बार रेजिस्टेंस को टच किया, दूसरी बार किया, तीसरी बार किया, चौथी बार किया, अभी पांचवी बार इसको ब्रेक कर दिया। तो आपको पता ही है जब मार्केट बहुत बार किसी भी रेजिस्टेंस को टच करता है बार बार, देन क्या है कि उसके ब्रेक होने का चांसेस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए मार्केट ने क्या किया, इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो एक हमें inverted head and shoulder pattern बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो हम इसके अंदर बहुत ही अच्छे से ट्रेड है वो ले सकते हैं। ठीक है, तो आप इन stocks जो भी मैंने तीनों stocks बताए हैं, वीकली, मंथली और डेली टाइम फ्रेम के अंदर तीनों stocks बुलिश है, तो आप तीनों stocks के अंदर अपनी पोजीशन है वो बना सकते हैं, जिसके अंदर आप छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट करके बहुत ही अच्छा रिटर्न है वो ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था तीन stocks जो आने वाले वीक के अंदर, जो आने वाले मंथ के अंदर बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जो बताना। ऐसे ही अमेजिंग दार वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को ऑन करें और देन दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।